आज की वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का मैथमेटिक्स का half yearly exam का पेपर डिस्कस करेंगे। आप इसको half yearly exam भी बोल सकते हो या फिर फर्स्ट टर्म एग्जाम भी बोल सकते हो। ये पेपर जो हम सॉल्व करेंगे ये 11 सितंबर 2023 का है। अगर आपका half yearly exam नहीं हुआ है मैथ्स का तो मैं चाहूँगा कि आप भी ये क्वेश्चन पेपर करें, क्योंकि हो सकता है इससे मिलते जुलते ही क्वेश्चन आपके भी एग्जाम में आए, इससे आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, तो देखिए सेक्शन ए में 20 क्वेश्चन है, सभी एमसीक्यू हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, a rational number between root two and root three. तो हमें यहाँ पर एक रेशनल नंबर बताना है जो रूट टू और रूट थ्री के बीच में हो। इन चारों ऑप्शन को देखी जाए तो देखिए पहले मैं इसका आंसर बताता हूँ। आंसर तो इसका आएगा सी, यानी कि 1.5। अब क्यों आएगा ये, देखिए हो सकता है आप में से सोच रहे हो कोई कि ये आए, लेकिन देखिए रेशनल नंबर चाहिए। जब हम इरेशनल नंबर को जोड़ते हैं तो आंसर आता है इरेशनल। इनको जो जोड़ के जो आंसर आएगा टू से डिवाइड करके वो आएगा इरेशनल। सेकंड को देखें तो इरेशनल को इरेशनल से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी आंसर आएगा इरेशनल। ये रूट टू और रूट थ्री दोनों इरेशनल होते हैं। ठीक है, अगर डी ऑप्शन को देखा जाए तो देखिए डी क्यों नहीं होगा। पहले मैं आपको बताता हूं कि रूट टू की जो वैल्यू होती है, रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four something. Root three की जो वैल्यू होती है one point seven three two something कुछ होती है। ठीक है, इरेशनल है तो ये वैल्यू कभी खत्म नहीं होगी, ये वैल्यू रिपीट भी नहीं होगी और ये वैल्यू आगे आती जाएगी कुछ ना कुछ और दूसरा नंबर। इन दोनों नंबर के बीच में आप देखिए 1.414 के बीच में और 1.732 के बीच में, इनके बीच में जो नंबर आएगा क्या, ऑप्शन सी वाला हमारा 1.5 यही आएगा। ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू में यहां पर रूट टू की वैल्यू दे दी 1.4142। अब हमें इसको सॉल्व करना है तो देखिए यहां आपको रेशनलाइज करना है। देखिए बड़ा रूट है, इसके अंदर रूट टू माइनस वन और नीचे रूट टू प्लस वन है। जब भी इस तरह से हो तो हम इसे रेशनलाइज करते हैं। रेशनलाइज कैसे करते हैं, जो नीचे होता है यानी प्लस का या माइनस का जो भी होता है, इसका अपोजिट साइन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं इस पूरे टर्म को, यानी कि रूट टू प्लस है तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये बड़ा रूट ऐसे ही रहेगा, रूट टू माइनस वन, नीचे भी रूट टू माइनस वन। अब देखिए यहाँ पर ऊपर देखें तो रूट टू माइनस वन को रूट टू माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए क्या आएगा, ये सेम है ना, ये दोनों ब्रैकेट सेम है तो बड़ा ब्रैकेट यहाँ लगा देते हैं पहले, या सेम ब्रैकेट को सेम ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, इस पूरे का होल स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, और नीचे क्या आएगा, a plus b a minus b, term यहाँ पे भी रूट टू और वन है, रूट टू और वन है, एक प्लस का एक माइनस का, तो क्या लग जाएगा a plus b a minus b, क्या हो जाता है a square minus b square. तो रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन। तो देखिए टू माइनस वन क्या आ जाएगा, ये तो वन आ जाएगा, और ऊपर क्या आएगा, देखिए रूट टू माइनस वन, जब इस ब्रैकेट का स्क्वायर करेंगे और ये पूरे के ऊपर रूट लगा हुआ, ठीक है, तो ये रूट हट जाएगा इस स्क्वायर की वजह से, तो क्या बचेगा, ऊपर बचेगा सिर्फ रूट टू माइनस वन, और नीचे क्या बचा, नीचे बचा सिर्फ वन। अब यहाँ पर अगर आप रूट टू की वैल्यू पुट करेंगे, रूट टू क्वेश्चन में दे रखा है कितना, one point four one four two, यहाँ पर लिख देते हैं one point four one फोर टू, इसमें से माइनस कर देंगे वन को और वन अपॉन में लिखने की जरूरत नहीं है। तो देखिए माइनस करेंगे तो आसानी से क्या बचेगा, सिर्फ point four one four two बचेगा। कितना, zero point four one four two बचेगा। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा हुआ, ऑप्शन हुआ देखिए सी। तो क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन सी हमारा इसमें करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। देखिए डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल, इस पूरे पॉलिनोमियल में डिग्री पूछी है। तो देखिए डिग्री मैं आपको बता दूं क्या होती है, किसी भी पॉलिनोमियल की जो सबसे बड़ी पावर या हाईएस्ट पावर जो होती है वो डिग्री कहलाती है। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये कोई यहाँ फाइव आपको नजर आ रहा होगा और यहाँ पर फोर। देखिए ये फाइव जो है एक्स की पावर फाइव, यहाँ पे जीरो है, जीरो को किसी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए पूरी टर्म हो जाएगी जीरो, यानी इसका तो कोई मतलब रहा नहीं। यहाँ पे मैक्सिमम पावर कितनी है, फोर, क्योंकि यहाँ जो कोफिशिएंट है यहाँ पर फोर, तो ये टर्म का मतलब, इस टर्म का और इस टर्म का कोई मतलब है ही नहीं। तो आंसर क्या आएगा इसका, मैक्सिमम पावर क्या हुई, फोर। ठीक है, तो ऑप्शन ए, यानी कि थर्ड का जो आंसर आ गया क्या, ए। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। देखिए if a plus B plus C equal to zero, तो अब ये पता करना है हमें कि ये क्या होगा। तब देखिए आपको ध्यान रखना होगा आइडेंटिटी नंबर एट, जो हमारा पॉलिनो, जो चैप्टर नंबर टू जो है हमारा पॉलिनोमियल, उसमें आइडेंटिटी नंबर एट है क्या, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. ये होता है किसके बराबर, ये आइडेंटिटी पूरी होती है A plus B plus C और अगले ब्रैकेट में होता है A square plus B square plus C square, और मैं यहाँ लिख देता हूँ minus A B minus B C minus C A. ठीक है, ये होता है, इफ हटा देता हूँ यहाँ से। तो ये आइडेंटिटी हमारी पूरी होती है। अब देखिए इसी आइडेंटिटी में अगर मैं a plus B plus C की वैल्यू अगर यहाँ जीरो पुट कर देता हूँ, जो कि क्वेश्चन में यहाँ दे रखी है, a plus B plus C दे रखा है जीरो, तो जीरो इंटू ये पूरा ब्रैकेट, तो जीरो इंटू समथिंग क्या होता है, जीरो होता है, यानी कि यहाँ पर minus three A B C को उधर भेज देंगे तो A cube plus B cube plus C cube equal to क्या आ जाएगा, थ्री ए बी सी उधर पहुंचा देंगे, यानी कि चलिए दो ब्रैकेट, दो इक्वल नहीं लगाएंगे, यहाँ पर लिख देते हैं three A B C plus zero. ठीक है, इसको एडजस्ट कर लेना। तो ये कितना आ गया, minus three A B C दूसरी तरफ जाएगा तो plus zero plus three A B C, तो क्या बचा, सिर्फ थ्री ए बी सी बचा। ये आपको बात याद रखनी है, क्या अगर a plus B plus C की वैल्यू अगर जीरो होती है तो हमेशा a cube plus B cube plus C cube कितना होता है, थ्री ए बी सी। तो ऑप्शन नंबर सी, तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन सी ये करेक्ट आ गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में point zero comma minus seven, तो जीरो कॉमा माइनस सेवन कहाँ लाई करेगा। आपको एक बात याद रखनी है, अगर x की वैल्यू जीरो है तो वाई एक्सिस पर लाई करेगा, और अगर y की वैल्यू यहाँ पर अगर जीरो होती, माइनस सेवन की जगह जीरो होती तो लाई करता है एक्स एक्सिस पर। ये किसी क्वाड्रेंट में तो लाई नहीं करेगा, तो ऑप्शन सी और डी तो वैसे भी गलत हो जाते हैं, ठीक है, जब भी इन दोनों में से कोई भी वैल्यू जीरो हो। ध्यान दीजिए ब्रैकेट के अंदर पहली वैल्यू एक्स की होती है, दूसरी वैल्यू वाई की। अगर एक्स जीरो है तो ये लाई करेगा वाई एक्सिस पर, तो देखिए Y option, Y axis option B है, तो फाइव का बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, देखिए इसी का आगे लिख देता हूँ मैं question number six. Question number six देखें तो देखिए ये भी इसी तरह का है। देखिए point minus ten comma zero, यहाँ देखिए ये ब्रैकेट में पहला एक्स का दूसरा वाई का, वाई जीरो है तो ये कहाँ लाई करेगा, ये लाई करेगा एक्स एक्सिस पर। अगर एक्स एक्सिस पर लाई करेगा और दूसरी बात एक्स की वैल्यू है माइनस टेन, तो देखिए ऑप्शन क्या हुआ इसमें, ए वाला, on the negative direction of the X axis, X axis पर लाई करेगा और एक्स की वैल्यू माइनस है तो negative direction of the X axis, तो ऑप्शन क्या हुआ इसका ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या हुआ, ऑप्शन ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। देखिए यहाँ पर P Q R S O ये कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं इन पॉइंट्स के, are plotted on the graph paper. अगर इनको ग्राफ पेपर प्लॉट किया जाए तब हमें ये बताने हैं कि इनमें से कौन से पॉइंट एक्स एक्सिस पर लाई करेंगे। तो ध्यान दीजिए अगर एक्स एक्सिस पर कोई पॉइंट लाई करता है तो उसमें वाई की वैल्यू जीरो होगी। इन सभी पॉइंट्स को देखा जाए तो देखो इनमें कौन कौन से कोऑर्डिनेट्स y की वैल्यू जीरो है इनमें। तो देखिए ब्रैकेट के अंदर पहली x की वैल्यू दूसरी y की वैल्यू होती है, तो यहाँ तो y वन है तो ये तो लाई करेगा नहीं x axis पर, ये लाई करेगा, यहाँ पे y की वैल्यू जीरो तो ये x axis पर लाई करेगा। तो पॉइंट Q और दूसरा देखिए पॉइंट O, O के भी y की वैल्यू जीरो है, ठीक है, तो ऑप्शन Q and O। हालांकि जो O के जो जीरो कॉमा जीरो ये ओरिजिन पर लाई करेंगे, लेकिन यहाँ पर इन चारों में से कोई दूसरा ऑप्शन ऐसा नहीं है जिसमें Q के अलावा कोई, जिसमें Q हो सिर्फ अकेला। तो देखिए इन चारों में ऑप्शन है D, Q and O। तो इसका आंसर क्या हुआ, सेवन का ऑप्शन डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, चलिए मैंने सब में किसी में क्वेश्चन नहीं लिखा, इसमें डाल दी, कोई दिक्कत नहीं, आप एडजस्ट इसको कर लेना। Any solution of the linear equation two x plus zero y plus nine equal to zero in two variables is of the form. देखिए कोई इक्वेशन दे रखी है यहाँ पर two x plus zero y plus nine equal to zero, यहाँ से आप एक्स की वैल्यू आराम से निकाल लेंगे। कैसे, देखिए टू एक्स जीरो वाई का तो कोई मतलब नहीं है, इक्वल टू ये नाइन दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस नाइन हो जाएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस नाइन अपॉन टू। इन ऑप्शन को देखा जाए तो देखिए x की वैल्यू यानी कि ब्रैकेट में पहली वैल्यू जो होती है वो x की दूसरी y की, तो माइनस नाइन अपॉन टू पहले ब्रैकेट में यानी कि ए, ए ऑप्शन में ही है, इनमें किसी में minus nine upon two x की जगह तो है नहीं, तो आंसर क्या हुआ इसका ए, ऑप्शन ए, यानी एट का ए आंसर इसका सही आ गया। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। देखिए Any point on the line y equal to x, देखिए नाइन में हमें दे दिया पहले कि y और x दोनों बराबर हैं, ठीक है। तो इन चारों ऑप्शन को देखा जाए तो यहाँ पर x और y जैसे यहाँ बराबर हैं, इसमें देखिए a कॉमा a यानी x और y के दोनों पॉइंट बराबर हैं, यहाँ पर x अलग है y अलग है, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा हुआ, a करेक्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या हो गया, a, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। देखिए the equation of x axis is of the form, मैंने आपको पिछले भी कई क्वेश्चनों में बता दिया, अगर कोई पॉइंट एक्स एक्सिस पे लाई करा तो वहां पर y की वैल्यू जीरो होगी। तो इन ऑप्शन में कौन सा सही है, बी वाला, यानी कि y इक्वल टू जीरो। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या हुआ, ऑप्शन बी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन हो गया। इलेवन देखते हैं, the point of the form a comma a यानी एक्स और वाई यहाँ दोनों बराबर हैं, ऑलवेज लाई ऑन, देखिए कहां पर, एक तो यहां दिख रहा है on the line y equal to x, यानी कि y और x दोनों बराबर होंगे, यहाँ पर दोनों बराबर दिख रहे हैं, और कोई सा ऑप्शन नहीं, और कोई सा ऑप्शन ठीक नहीं है, यही ऑप्शन ठीक है, यानी कि x और y दोनों बराबर होंगे, ऑप्शन सी। तो 11 का, चलिए मैं इसको ना यहीं लिख देता हूँ, बाकी नेक्स्ट पेज पे। तो 11 का आंसर कितना आया, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 का ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। देखिए it is known that x plus y equal to ten. अब यहां पर देखिए x प्लस वाई दे रखा दस के बराबर, अब यहां पर देखिए इधर भी z जोड़ दिया और दूसरी तरफ भी z जोड़ दिया, ठीक है। तो पहले ये इक्वल थे और दोनों में हमने z z जोड़ दिया। तो देखिए ध्यान दीजिए, आपको यूक्लिड्स की सभी एग्जाम्स याद रखनी है और ये जो एग्जाम बताती है सेकंड एग्जाम के बारे में बताता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन क्या हो गया, बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन हो गया बी, ठीक है। आपको सभी एग्जाम्स याद रखनी है, तो इस सेकंड एग्जाम का बताता है ये। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। देखिए Euclides belong to the country, ये ग्रीस के थे। यूक्लिड जो थे कहाँ के थे, ग्रीस के थे। तो थर्टीन का ऑप्शन हो गया सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। Pythagoras was a student of, Pythagoras जो थे वो थेल्स के स्टूडेंट थे। जो थेल्स थे, थेल्स थ्योरम आप क्लास टेंथ में पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन हुआ ए, ठीक है। अच्छा देखिए तीनों क्वेश्चन जो हैं ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के हैं, ठीक है। तो एनसीईआरटी की जो एग्जाम्पलर बुक आती है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, आपको एनसीईआरटी के साथ साथ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर भी जरूर करनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। An exterior angle of a triangle is 105 degree. देखिए एक ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल दे रखा है 105 डिग्री, अब उसके दो इंटीरियर अपोजिट एंगल दे रखे हैं इक्वल, तब ये बताना है कि इक्वल एंगल्स कौन कौन से होंगे। तो देखिए तो देखिए मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि एक्सटीरियर एंगल क्या है। देखिए ये एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल में ये जो बाहर का जो एंगल होता है ना, इसको हम कहते हैं एक्सटीरियर एंगल। इस क्वेश्चन में दे रखा है कि बाहर का एंगल ये दे रखा है 105 डिग्री, ठीक है। अंदर के ये जो दो इंटीरियर एंगल है इक्वल हैं, ये एक्स है, ये भी एक्स मान लिया, तो ये बाहर का जो एंगल होता है अंदर के दो एंगल के बराबर होता है, ठीक है। तो हम लिख देते हैं x plus x equal to एक सौ पाँच, यानी x plus x equal to एक सौ पाँच डिग्री। एक्स और एक्स कितना हो गया, टू एक्स इक्वल टू एक सौ पाँच डिग्री, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक सौ पाँच अपॉन टू, एक सौ पाँच को जब टू से डिवाइड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, 52.5, 52.5, या फिर हम इसको बोलें 52 वन बाई टू डिग्री, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा हुआ, 15 का ऑप्शन हुआ बी, ठीक है। तो 15 का आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is not a criterion for congruence of triangle. इनमें से कौन सा क्राइटेरिया नहीं है कॉन्ग्रुएंस करने के लिए? तो ध्यान दीजिए एस ए एस भी होता है, ए एस ए भी होता है और एस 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 भी होता है, एस एस ए नहीं होता है कोई भी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर, तो क्वेश्चन नंबर 16 का ऑप्शन हुआ सी, ठीक है। तो 16 का ऑप्शन कौन सा हुआ, सी हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन 17 देखते हैं। देखिए यहां पर ट्रायंगल एबीसी कॉन्ग्रुएंट दे रखा है ट्रायंगल एफडीई के बराबर। ए बी दे दिया 5, एंगल बी और एंगल ए दे दिए कितने, 40 और 80 डिग्री रेस्पेक्टिवली। तब हमें यह बताना कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा ट्रू होगा। देखिए जब कोई भी दो ट्रायंगल हमारे कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो इनके करस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल होते हैं, यानी कि ए बी जो पार्ट होगा वो इक्वल होगा एफ डी के, और बी सी जो पार्ट होगा वो डी ई के, और ए सी जो पार्ट होगा वो एफ ई के बराबर होगा, ठीक है। ऐसी एंगल ए एंगल एफ के बराबर होगा, एंगल बी एंगल डी के बराबर होगा और एंगल सी एंगल ई के बराबर होगा। अब जैसे ये दो एंगल दे दिए किसी ट्रायंगल में, जब दो एंगल एक चालीस है एक अस्सी है, तो तीसरा एंगल कितना का होगा वो आप देखिए, पहले निकाल लीजिए, क्योंकि तीनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री, एक चालीस एक अस्सी, दोनों को जोड़ेंगे तो 120 आएगा, 120 प्लस 60 180 होता है तो एंगल सी कितना आ जाएगा 60 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं एंगल की बात करूं तो एंगल एफ जो होगा ए के बराबर, तो अगर मैं एंगल एफ निकाल लूँ तो एंगल एफ कितना होगा ए के बराबर, और ए कितना अस्सी, तो एंगल एफ होगा अस्सी डिग्री। एंगल डी, डी होगा हमारे, जैसे ये बीच में है, इन दोनों के बीच में डी, तो इन दोनों के बीच में बी, तो डी होगा हमारा बी के बराबर, बी कितना है चालीस, तो डी कितना होगा चालीस के बराबर। और ऐसे ही एंगल ई, एंगल ई किसके बराबर होगा, एंगल ई यानी सी के बराबर की साठ डिग्री, ठीक है। अब जरा ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पर एंगल एफ दे रखा है साठ डिग्री, तो ये तो गलत है। एंगल ई दे रखा है साठ डिग्री, तो एंगल ई साठ डिग्री, ये कुछ ठीक लग रहा है। आगे देखते हैं, यहाँ भी साठ डिग्री एंगल ई, ये भी साठ डिग्री है, तो इन दोनों में से कोई ऑप्शन ठीक होगा। यहाँ डी ई दे रखा है पाँच सेंटीमीटर, देखिए इस ऑप्शन में देखते हैं डी ई फाइव है, डी ई जो होगा किसके बराबर होगा, बी सी के बराबर होगा, और बी सी कितना दे रखा है, बी सी यहाँ दे रखा है कुछ नहीं, बी सी नहीं दे रखा, तो यहाँ से हम नहीं, हम निकाल सकते। यहाँ से देखते हैं डी एफ पाँच है, तो डी एफ यानी कि डी एफ यानी ये, तो डी एफ होगा हमारा ए बी के बराबर, ठीक है। First one two three, one two three, तो वन टू वाले जो अल्फाबेट यानी ए बी जो होगा वो एफ डी यानी डी एफ के बराबर होगा। ए, ए बी हमारा पाँच है, तो यहाँ से एफ डी या डी एफ कितना होगा, ये भी पाँच सेंटीमीटर होगा, ठीक है। ये बात आप समझिए। एफ डी हमारा आ गया कितना, ए बी के बराबर, और एंगल ई हमारा कितना आ गया, सिक्सटी डिग्री के बराबर। तो ऑप्शन हमारा सी यानी कि ये वाला ऑप्शन ठीक होगा, ऑप्शन ये सेवनटीन का ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। देखिए in triangle A B C and triangle P Q R, यहाँ पर ए बी दे दिया ए सी के बराबर, एंगल सी पी के बराबर, बी हमारा क्यू के बराबर। तो दो ट्रायंगल किस तरह के होंगे देखिए, हाँ पहले बना लेते हैं, एक काम करते हैं दो ट्रायंगल बना लेते हैं। यहाँ देखिए A B equal to A C है, A B equal to A C है, यानी कि ये ए बी सी ट्रायंगल तो हो गया आइसोसेलेस ट्रायंगल। यहाँ पर दूसरे में angle C equal to angle P, ये जो एंगल सी है ये एंगल पी के बराबर है, ठीक है। आगे angle B equal to angle Q, angle B जो दे रखा है ये एंगल क्यू के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पूछा कि दो ट्रायंगल, अब ये जो दो ट्रायंगल हैं क्या आइसोसेलेस है या कॉन्ग्रुएंट है, तो देखिए अब देखिए इन दोनों में यहाँ देखिए कॉन्ग्रुएंट तो होंगे नहीं, क्यों, ये दोनों ट्रायंगल में सिर्फ देखिए ये एंगल इसके बराबर है, ये एंगल इसके बराबर है, ये कॉन्ग्रुएंट तो होंगे नहीं। अब यहाँ देखें ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, एबीसी हमने बता दिया आइसोसेलेस ट्रायंगल है, यानी बी इक्वल टू सी है और बी हमारा क्यू के बराबर है और सी हमारा पी के बराबर है, यानी ये दोनों एंगल आपस में इक्वल हैं तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हो गए। किसी ट्रायंगल में जब ये दो एंगल इक्वल हो जाते हैं तो ये ट्रायंगल क्या कहलाता है, आइसोसेलेस। तो ये दोनों ट्रायंगल आइसोसेलेस तो हैं लेकिन कॉन्ग्रुएंट नहीं है। तो ऑप्शन कौन सा हुआ इसमें से सही, देखिए दो, the two triangles are isosceles but not congruent, ठीक है। तो 18 का ऑप्शन ए ठीक हुआ, ठीक है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। 19 देखिए एसर्शन एंड रीजनिंग का है, ठीक है। देखिए if the angles of a quadrilateral are in the ratio, यहाँ पर रेशियो दे रखा है, चार एंगल का रेशियो दे रखा है। क्वाड्रिलेटरल में चार एंगल होते हैं, उनके बीच में एंगल का रेशियो दे रखा है two is to three is to seven is to six. Then the measure of angles are, तब यहाँ पे मेजर बताने हैं। अब देखिए हमें कोई भी एंगल हमें पता करना हो, इनका अगर रेशियो दे रखे हैं तो देखो एक एंगल को माना हमने टू एक्स, एक को थ्री एक्स, एक को सेवन एक्स, एक को सिक्स एक्स, चारों एंगल का सम कितना होता है थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो two x plus three x plus seven x plus six x equal to कितना होगा थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। इन सबको जोड़ देते हैं तो तीन और दो पाँच, पाँच और सात बारह, बारह और छः अठारह, यानी अठारह एक्स इक्वल टू तीन सौ साठ डिग्री। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन सौ साठ बटे अठारह, तो अठारह दूनी छत्तीस, यानी कि एक्स इक्वल टू आ गया ट्वेंटी।
एक्स ट्वेंटी आ गया तो पहला एंगल क्या था? टू एक्स था, यानी टू इंटू ट्वेंटी, यानी कि हो गया कितना? चालीस। थ्री एक्स यानी थ्री इंटू ट्वेंटी कितना हो गया? साठ। सेवन एक्स यानी सेवन इंटू ट्वेंटी यानी हो गया एक सौ चालीस, ठीक है? तो चालीस, साठ, एक सौ चालीस और ये चौथा देखते हैं सिक्स एक्स यानी कि सिक्स इंटू ट्वेंटी कितना हो जाएगा? एक सौ बीस। अब देखो क्या ये चार एंगल ये दे रखे हैं क्वेश्चन में, यानी कि साठ, चालीस, एक सौ चालीस और एक सौ बीस। देखते हैं साठ, चालीस, एक सौ चालीस, एक सौ बिल्कुल दे रखे हैं, ठीक है। अगर ये रेशियो दे रखा है तो मेजर जो एंगल का मेजर होगा यही होगा। तो रीजन क्या है? The sum of the angles of a quadrilateral तीन सौ साठ। रीजन भी करेक्ट है और आंसर यानी कि जो एंगल है, जो जो एंगल का जो रेशियो दे रखा है इनके अकॉर्डिंग आंसर, एंगल के जो रेशियो दे रखे हैं उनके अकॉर्डिंग यही एंगल होंगे, तो यानी कि एसर्शन और रीजन दोनों करेक्ट हैं, ठीक है। तो आंसर इसका क्या हुआ? 19 का आंसर क्या हुआ? A. Both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो 19 देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो 19 का जो आंसर हुआ वो क्या हुआ? ए, यानी एसर्शन और रीजन दोनों ही करेक्ट हैं और जो रीजन है वो भी इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन दर्शा रहा है। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं, देखिए, और इस वीडियो में ये लास्ट क्वेश्चन करेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। देखिए 0.271 is a terminating decimal, बिल्कुल टर्मिनेटिंग है क्योंकि ये पॉइंट के बाद यहाँ कोई टर्म रिपीट भी नहीं हो रही और ना ही डॉट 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 लग रहा है जो कि इसके बाद कोई वैल्यू आए, तो टर्मिनेट हो गया ये। And we can express this as, देखिए पॉइंट के बाद तीन डिजिट हैं, एक दो तीन, तो हम क्या लिख सकते हैं? पॉइंट हटा के, देखिए मैं आपको यहाँ लिख के बता देता हूँ, पॉइंट टू सेवन वन, इसको हम क्या लिखेंगे? टू सेवन वन अपॉन एक दो तीन, तीन है तो एक दो तीन जीरो लगा दी और वन, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं यहाँ, तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल था, इसको ऐसे लिख दिया और ये क्या पी ऊपर वाला पी नीचे क्यू, इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये असर्शन था, रीजन इसका दे रखा है ए टर्मिनेटिंग, रीजन इसका दे रखा है, तो रीजन दे रखा है यहाँ पर ए टर्मिनेटिंग और non terminating decimal expression can be expressed as rational number. तो देखिए मैं आपको ध्यान दिला दूं, रेशनल नंबर के लिए दो कंडीशन होती है, क्या? पहली कंडीशन ए टर्मिनेटिंग डेसिमल जो कि यहाँ पर है, ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है। दूसरी कंडीशन होती है नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग, लेकिन यहाँ पर ये टर्मिनेटिंग वाली कंडीशन बन जाती है, तो ये टर्मिनेटिंग है तो इसलिए क्या बन गया, एक रेशनल नंबर बन गया, ठीक है। तो इसका भी ऑप्शन नंबर ए यानी असर्शन और रीजन दोनों ही इसके करेक्ट हैं, ठीक है। इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 20 तक ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 20 के बाद, ठीक है। आई होप कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। Okay, thank you.